मेरे प्यारे साधक भाई बहनों, आप सभी को मेरा सादर प्रणाम। मेरा चैनल आपके लिए लेके आया है महाभयंकर साधना। ये साधना माता श्याम कौर मोणी के समकक्ष की साधना है। ये साधना का वशीकरण का प्रभाव जो है वो बड़ा तीव्र और भयंकर है। आपका कोई अफसर हो, कोई शत्रु हो या महबूब हो आपकी, या किसी भी ऐसे जन से जिससे आप बहुत स्नेह करते हो और आपको उपेक्षा मिलती है, तो उसके लिए मेरा चैनल आपके लिए लेके आया है महाभयंकर वशीकरण साधना, जिसमें मोहिनी का प्रभाव बहुत तीव्र होता है। जीवन में यदि एक बार ये मोहिनी सिद्ध कर ली जाए तो जीवन के सब कष्टों से आदमी छुटकारा पा जाता है। और ये मोहिनी बाबा नाहर सिंह वीर की मोहिनी है, जिसका कोई काट नहीं। आमतौर पे इकतालीस, ग्यारह या इक्कीस दिन की साधना की जाती है, लेकिन ये साधना इकतीस दिन की है। जी हाँ, इकतीस दिन की है ये साधना। और इस साधना में बड़े अजीबोगरीब अनुभव होते हैं। और ये साधना उनके लिए भाई जो इस साधना को कर सकते हैं, जिनके अंदर मादा है, जिनके दिलेरी वाले जो बंदे हैं। भीरू साधक और डरपोक और कायर बंदे इसको नहीं कर सकते। अगर दम है तो इसे करो और अपने जीवन को सक्षम बना लो, लेकिन सावधान चेतावनी, इस साधना को बिना गुरु की आज्ञा के करने की कोशिश ना करें। ये साधना अपने आप में इतनी ज़बरदस्त है कि समूहों को के समूह को भी अपने अधीन वश करके दे देती है साधक को। लेकिन साधक का साध्य काल जो है वो बड़ा ऐसे लगाइए कि डरावने अनुभवों वाला है। जो पहला मरहला है, इसमें जब हम साधना करने बैठते हैं, पहली बार इसमें जो है माता मोणी इतना सुंदर, इतना प्यारा रूप बना के आती है सपने में, तो धीरे धीरे ये अनुभव बढ़ने लग जाते हैं। कम से कम जैसे साधना हम कर रहे हैं तो तीन चार दिनों बाद ये सब कुछ शुरू हो जाता है। लेकिन वो उस परिवेश के ऊपर निर्भर करता है आप कैसे परिवेश में हैं। अगर दिन में हज़ारों आदमियों से मिल रहे हो फिर वो अनुभव संभव नहीं है, क्योंकि आपकी चित्तवृत्ति जो है वो साधना से हट करके दुनियावी कामों में लग जाएगी। तो इसलिए दोस्तों, इसकी साधना अपने आप में, हर साधना का एक नियम होता है। इस साधना के भी नियम हैं, लेकिन इसमें नियम तकरीबन ज़्यादा ये होते हैं कि जब कोई साधक साधना करता है तो पहले जो बुज़ुर्ग लोग होते थे वो जब साधना कराते थे अपने शिष्यों को, तो एक भूईंदरा जिसे हम अंडरग्राउंड कह देते हैं रूम या बेसमेंट बोल देते हैं, तो पहले उनका निर्माण किया जाता था। उन बेसमेंटों में रह करके आदमी जो थे साधक जन वो साधना किया करते थे। लेकिन अभी जैसे जैसे वो परिवेश कम हो गया, लोग क्या है कि आलसी होते चले गए, साधनाएं लुप्त होती चली गईं, क्योंकि ये गुरु शिष्य संप्रदाय की साधनाएं हैं। ये ऐसे नहीं कि जने खने ने किताब में से उठाई, कहीं कोई इंद्रजाल उठा लिया, कहीं कुछ भी उठा लिया और उसको मिल गया और करना शुरू कर दिया। देखो ये जागृत साधनाएं हैं, इसमें साधक की मृत्यु भी हो सकती है अगर गुरु ना हो पीछे, ठीक। तो इस साधना में क्या है, साधक सिंपल कपड़े रेड कलर के डाल के रखने हैं, ज़्यादा किसी के सामने नहीं आना, दिन में कम खाना, कम बोलना, कम लोगों से मिलना जुलना और कम से कम दो से ढाई घंटे इसका जाप करना है। तो इसका जाप करने से पहले आपको सुबह जब उठना है तो प्रातःकाल जाके आपको खेड़ा खेड़ा खेतरपाल जिसे ग्राम देवता भी बोला जाता है, पहले जाके उसके उसको स्नान कराना है कच्ची लस्सी से, स्नान करा के नमस्कार करके फिर घर वापस आना है। सुबह भी इसका जाप होगा, शाम को भी जाप होगा। दो ढाई घंटे रात को जाप है, लेकिन सुबह आप आधा घंटा घंटा कर सकते हो। इसके साथ ही आपको खेड़े का पाठ करना पड़ेगा, तब ये जाके साधना आपकी पूर्ण होगी। क्योंकि खेड़ा एक ऐसी चीज़ होता है ना, किसी भी हवा को घुसने नहीं देता। इकतीस दिन की ये साधना है। इसमें क्या है, माता को श्रृंगार हो गया, लड्डू, पान, पतासे, बर्फ़ी, पेड़ा, तो फूल हो गए, फल हो गए और देसी घी की जोत हो गई। इसके साथ दिया जलेगा एक सरसों के तेल का, लाल आसन, लाल वस्त्र, पूर्व की तरफ मुख, तो उस कमरे में कोई ना जाए, आपने ही रहना है वहाँ पे। तो मतलब क्या कि सा, साधकों आप ये चीज़ समझो कि आपका इष्ट ही आपका भाई बहन, माता पिता, रिश्तेदार वही है। जब आप फंसोगे ना, आपका इष्ट ही निकालेगा आपको। कई बार ऐसे चक्कर पड़ जाते हैं बड़े बड़े ना, आपका इष्ट ही बचा सकता आपको, और कोई बचा नहीं सकता। इस चीज़ को समझ लेना, अपने इष्ट के प्रति वफादार हो जाओ। जितना आप उससे प्यार करोगे वो भी आपसे उतना ही प्यार करेगा।
तो ये साधना पूरी होते होते जैसे दस दिन में बड़े सुंदर सुंदर अनुभव होते हैं, धीरे धीरे जो नेक्स्ट दस दिन होंगे उसमें आपको धीरे धीरे डरावने अनुभव होने शुरू हो जाएंगे। जैसे कोई बड़े बड़े दांत वाली, ऊंचे लंबे कद वाली, बाल उसके फैले हुए हैं, बाल उलझे हुए बाल बड़े बड़े हैं उसके और काले रंग की, तो मतलब मोहिनी अपना बीभत्स रूप भी दिखाती है। आप अगर उस डरावने अनुभव से ना डरे तो धीरे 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 आपकी बुद्धि को भ्रम करना शुरू करेगी वो, कि कभी कुछ हो गया, कभी कुछ हो गया, कभी सपन दोष हो गया। तो सपन दोष इसमें अगर आपके मन और चित्त में ये चीज़ नहीं है तो वज्रित है, ठीक। अगर सपन दोष हो जाता है तो उठ के स्नान कर लो, ठंडे पानी स्नान, ठंडी चीज़ों का प्रयोग करो, इसमें गर्म चीज़ का प्रयोग बिल्कुल मत करना। अपने गुरु के सानिध्य में रहो, अच्छा साहित्य और उपन्यास पढ़ो। लेकिन अच्छे साहित्य का मतलब ये है कि हमें कोई लच्चर किस्म का या किसी अश्लील किस्म का कोई भी जो है वो अपने को साहित्य नहीं पढ़ना है। अपने मन को एकाग्र करके देवी के चरणों में रखें, ठीक। तो मंत्र मैं आपसे बताता हूँ। तन सोहे मन, तन सोहे मन को भाई नाहरसिंह वीर तेरी मोहनी, अति सुंदर अति सोहनी। ये मंत्र अधूरा है, ऐसा ये मंत्र है, इंद्रजालिक मंत्र नहीं है। तो इस मंत्र की पूरी विधि एवं इस मंत्र की पूरी क्रिया लेने के लिए मुझसे संपर्क किया जा सकता है। दोस्तों, मैं आपको ये निःशुल्क सेवा उपलब्ध करा दूंगा। मुझे बड़ी खुशी होगी किसी भाई की मदद करते हुए, लेकिन डरपोक आदमी मेरे को फ़ोन मत करना भाई, मेरे से संपर्क मत बनाना। अगर आप में दम है और लगता है आप कर लोगे तो मैं ये मोहिनी मंत्र आपको दे दूंगा। मोहिनी बहुत तरह की मोहिनियाँ हैं, कुछ मोहिनियों की परिधि होती है, कुछ की परिधि नहीं होती। जैसे शाम को और माता है, उसकी परिधि नहीं है। मैं ऐसी ऐसी जागृत साधनाएं जो मेरे पास पड़ी हुई हैं, जिनका अनुभूत है, अनुभव है, परीक्षित साधनाएं, वो आपके लिए लाने की कोशिश कर रहा हूँ। इसलिए इस चैनल का ज़्यादा से ज़्यादा आप सपोर्ट कीजिए, इसको सब्सक्राइब कीजिए, इसको, इसकी वीडियोस अगर आपको अच्छी लगती हैं तो इसको लाइक और शेयर कीजिए। दूसरी बात ये कि अगर आपको कुछ पूछना है, कुछ समझ नहीं आ रहा, कोई समस्या है तो मुझसे बताओ, संपर्क करो, कमेंट बॉक्स में जाओ, मैं आपको जवाब ज़रूर दूंगा। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। धन्यवाद, नमस्कार।